नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज बनाएंगे गेहूं के आटे का बहुत ही चटपटा नाश्ता, बहुत ही कम तेल में बनाएंगे। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ पे सबसे पहले एक कप गेहूं का आटा लिया है, हाफ कप सूजी ली है। सूजी आप कोई भी ले सकते हैं, मोटी हो या पतली वाली। हाफ कप मैंने ली है दही। दही हल्की सी खट्टी होनी चाहिए, बहुत खट्टी ना हो। उसके बाद उसी कप से मैंने एक कप पानी डाल दिया है और अगर पानी की ज़रूरत और पड़ेगी तो और पानी का यूज़ करेंगे। इस तरीके से हम आटे को अच्छे से घोलेंगे, क्योंकि आटा है घुलने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, तो आप थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छे से घोलिएगा जब तक कि ये अच्छा सा एक बैटर तैयार ना हो जाए। तो आप देख पा रहे होंगे मैं इस तरीके से इसे फेंटते जा रही हूँ ताकि ये अच्छे से घुल जाए। अब थोड़ा पानी का यूज मैंने और कर लिया है क्योंकि ये जो घोल है ना बहुत गाढ़ा लग रहा था। आप इस तरीके के नाश्ते बनाया करिए जो हेल्दी भी हो और खाने में स्वादिष्ट भी हो। तो ये देखिए यहाँ पे हमने आटे का जो घोल है अच्छे से तैयार कर लिया है बना के। अब हम इसमें थोड़े से मसालों का भी यूज़ करेंगे ताकि नाश्ता बहुत ही चटपटा बने। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है मैंने, थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। इसके बाद डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर। बहुत थोड़े थोड़ी सी ही मसाले की क्वांटिटी मैंने रखी है, बहुत ज़्यादा मसालेदारी से नहीं बनाएंगे। आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाला है, टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे नमक। और अब हम डालेंगे एक चम्मच सफ़ेद तिल। आपके पास है तो डालिएगा, ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। ठंड का दिन है, अगर तिल डाल के इस रेसिपी को बनाएंगे तो स्वादिष्ट होने के साथ साथ ये रेसिपी हेल्दी भी होगी और आपको ठंड भी नहीं लगेगी। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ों को मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है, आप देख पा रहे होंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़ी सी सब्जियों का यूज करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बारीक कटी हुई प्याज ले ली है, एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, इसके बाद डालेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर और अब डाल देंगे ढेर सारा बारीक कटा हरा धनिया। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से हम इस तरीके से मिला लेंगे। ये देखिए तो ये हेल्दी सा गेहूं के आटे का जो बैटर है इसे ढक देंगे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद खोल के देख लेते हैं। तो ये देखिए ये बैटर अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम डालेंगे इनो। हाफ चम्मच मैंने इनो का यूज़ किया है। उसके ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल दूंगी और पानी डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी। अब इस बैटर को रखना है नहीं है, फटाफट हमें बनाना है गेहूं के आटे के अप्पे। तो यहाँ पे अप्पे पेन मैंने ले लिया है, उसमें थोड़ा थोड़ा सा दो दो बूंद के करीब हम डाल रहे हैं तेल। और तेल डालने के बाद अब हम डाल देंगे इन अप्पे को। जो बैटर हमने तैयार किया था उसे डाल दिया है आटे का। इस तरीके से डालते जाएंगे। गैस की फ्लेम को अब हम मीडियम कर लेंगे ताकि जो हमारा अप्पे है वो जले ना।
आपके पास aataappe पेन नहीं है तो आप इस रेसिपी को तवे पे भी थोड़ा थोड़ा सा बैटर डाल के अलट पलट के सेक सकते हैं। टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं होगा, बस देखने में रेसिपी थोड़ी सी अलग दिखेगी। अब इसे मैंने ढक दिया था चार से पाँच मिनट के लिए। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम पे रखा था और इसे खोल के अब मैं अलट पलट के अच्छे से दूसरे साइड भी सेक लूँगी। तो ये देखिए, एकदम एक तरफ से ब्राउनिश कलर आ रहा है और बहुत ही कुरकुरा सेक के तैयार हो रहा है। अब मैं दूसरे साइड से भी सेक ले रही हूँ। तो अब आपको जब सब्जी रोटी खाने का मन ना हो और आप सब्जी रोटी की तरह healthy recipe खाना चाहते हैं तो आप इस अप्पे को ज़रूर ट्राई करिएगा। गेहूं के आटे का अप्पे बहुत ही लाजवाब बनता है, साथ में बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो ये देखिए, बातों ही बातों में मैंने ये जो सारे अप्पे थे ना, सबको हमने पलट लिया है। और पलटने के बाद अब हम ढकेंगे नहीं, ऐसे खुला ही इसे सेकेंगे। अगर आप ढक के सेकेंगे तो ये क्रिस्पी नहीं बनेगा। और अलट पलट के सारे अप्पे को मैंने सेक लिया है, आप देख पा रहे होंगे कलर भी बहुत अच्छा आया है। और अब मैं क्या करूँगी, इसे अलग बर्तन में निकाल लूँगी। तो थोड़ी देर तक इस तरीके से पकने के बाद मैं अप्पे को निकाल लेती हूँ। ये देखिए, एक एक करके हम प्लेट में रखते जाएंगे। और यहाँ पे सारे अप्पे को मैंने निकाल लिया है। सेम प्रोसेस से बचा हुआ बैटर भी हम बना के तैयार कर लेंगे। मैंने सर्व किया है धनिए की चटनी और टोमेटो केचप के साथ। बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी है, झटपट बन के तैयार हो जाती है। और मैं आपको दिखा रही हूँ अंदर से गर्मा गर्म सब्जियों के साथ बहुत ही टेस्टी nashta बन के तैयार है। मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आती है, ज़रा सी भी पसंद आती है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी हम कोई नई और healthy recipe बनाएं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और सबसे पहले आप मेरी रेसिपी को देख पाएँ। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।